Friends, आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और ये बहुत ही टेस्टी होती है और ये बंगाली रेसिपी है। बंगाली में इसको बोलते हैं दोई पोटोल और इसको परवल बोलते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनती है और इतनी टेस्टी बनेगी कि आप अगर एक बार बनाएंगे तो उसको बार-बार खा बनाना चाहेंगे, इतनी पसंद आएगी। बहुत लोग होते हैं जिनको परवल नहीं पसंद होता है, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी सब्जी है, तो आप इसको अगर बना के खिलाएंगे तो उनको ज़रूर पसंद आएगा परवल। आलू पटोल की भी मैंने रेसिपी बनाई हुई है पहले, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से चेक कर लेना। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया है मैंने। Hello friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen subscribe कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने ये लिए हैं परवल, इसको बंगाली में पटोल बोलते हैं। इसको आप पिलर की हेल्प से पील कर लीजिए इस तरह से, और आप इस तरह से कर सकते हैं, मैंने पहले से कर लिया, और इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसा आपका चॉइस हो। मैंने दोनों तरीके से आपको बता दिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से फोर कट देना है इस तरह से, ताकि हम जो ग्रेवी के अंदर हम इसको डालेंगे तो पूरे अच्छी तरीके से हमारे परवल के अंदर तक ग्रेवी जाए। अब हम इसके यहाँ पे मैरिनेट करेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पे मैं नमक डालूंगी और थोड़ा हल्दी डालूंगी, और उसके बाद इसको हम इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे इस तरह से। लगाने के बाद थोड़ी देर के लिए हम पाँच दस मिनट के लिए रख देंगे इसको कवर करके। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्का सा पानी लिया है क्योंकि ड्राई हो रहा था, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और ये जो थोड़ा डार्क कलर दिख रहा है वो मैंने केवल ऐसे इस तरह से चाकू की हेल्प से किया है, इसलिए अब कवर करके हमने रख दिया। यहाँ पे मैंने लिया है green chilli, garlic, ginger grate करके चॉप करके मैंने ऑनियन लिया है। अब हम इसको मसाले इसके हम बनाएंगे। तो मसाले के लिए मैंने यहाँ पे हल्दी लिया है, धनिया लिया है, उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा चिली पाउडर, और इसको हम पानी डाल के एक पेस्ट बना लेंगे। और गरम मसाला का यूज़ हम बाद में करेंगे। तो हमें इस तरह से इसका अच्छे से पेस्ट बना लेना है। और नेक्स्ट प्रोसेस में हम आएंगे, उसमें हमें क्या करना है कि गरम तेल में हमको जो परवल हमने किए थे मैरिनेट, उनको हमें फ्राई कर लेना है, डीप फ्राई करना है हमको यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं इनको डीप फ्राई कर लूँगी, बहुत अधिक नहीं करना है, आ, मतलब एक जैसा आप देखेंगे आगे किस किस तरह का रखना है हमको। चलिए फिर नेक्स्ट इधर हम ग्रेवी रेडी करते हैं इसकी।
तो यहाँ पे मैंने इसको मस्टर्ड ऑयल में हमने इसको बनाया है। मस्टर्ड ऑयल में बहुत अधिक अच्छा बनता है। यहाँ पे जीरा और बे लीफ मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद इसको हम भुनने देंगे जीरा को अच्छे से। फिर जो हमने चॉप करके लिया है वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमें इसमें ग्रेवी में हम, हमें ग्राइंड करके नहीं लेना है, हमें इसी तरह से ही लेना है। इसको अच्छे से हमें भून लेना है और कलर इसका चेंज होने तक। तो हम अच्छे से इसको पहले भून लेंगे और यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा साल्ट ताकि हमारी ऑनियन अच्छे से और जल्दी से भून जाए। ये हमने देखिए फ्राई करके निकाल लिया है एक दूसरी साइड से। ये हमारा जो हमने मसाले को करके रखा था और उसको हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो इसी तरह से थोड़ा सा पानी डाल के और मैं पूरा अच्छे से कर लूँगी। अब इसको हमें अच्छे से भूनना है इसके अंदर। तो इस तरह से भून लूँगी, मसाले अच्छे से भून जाएं, कच्चे नहीं रहें, तब तक हमें इसको भूनना है ऑयल सेपरेट होने तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑयल थोड़ा सेपरेट हो गया है। तो हम इसकी जो फ्लेम है एकदम लो रखेंगे इस स्टेज पे। और हमने लिया है one bowl curd. One bowl curd को हमने अच्छे से बीटर से बीट कर लिया है और यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे आ, हमें डालने के बाद कर्ड और कंटिन्यूअस चलाते रहना है ताकि हमारी जो कर्ड है वो फटे नहीं। तो इस बात का हमें ख्याल रखना है। तो आप देख सकते हैं मैं कंटिन्यूअस चला रही हूँ इसको और यहाँ पे अच्छे से कवर कर दूँगी अब मैं थोड़ी देर, क्योंकि हम अच्छे से हो गया है। अब यहाँ पे मैंने जो परवल हमने किया था उसको मैंने ऐड कर दिया है ग्रेवी के अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और आप यहाँ पे जो करी है इसकी वो अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं, पतली जैसा भी आपको रखना हो। तो इसके अंदर हम परवल तो फ्राई है तो बहुत अधिक पकाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मसाले के अंदर थोड़ा अच्छे से पाँच से दस मिनट तक हम इसको पकाएंगे। तो अब यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार यहाँ पे मैंने साल्ट ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे मैं मिला लूँगी, उसके बाद मैं इसको कवर कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं ये मैंने कवर कर दिया है। अब मैं फिर से वापस से यहाँ पे मैं थोड़ा सा शुगर ऐड करूँगी, हाफ स्पून, क्योंकि यहाँ पे मैंने कर्ड ऐड किया है तो उसका टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पे शुगर ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं। और उसके बाद ये आप देख सकते हैं सब्जी हमारी कितनी अच्छी कलर आ रहा है और देख सकते हैं ये अच्छे से हो गई है। तो ये बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसको किसी अब इसके बाद हमारे, हमने यहाँ पे गरम मसाला वन फोर्थ लिया है। आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं सब्ज़ी के हिसाब से। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है और ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमें डालना है वन स्पून घी डालना है, देसी घी। और इससे क्या होता है कि सब्ज़ी का टेस्ट एकदम दुगुना हो जाता है। ये इस रेसिपी की सीक्रेट है कि अगर इसके बाद हम लास्ट में हम अगर घी डालते हैं तो बहुत टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं कलर, टेक्सचर कितना अच्छा आया है। और आप इसको पूरी, पराठे, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ मैं सर्व कर रही हूँ एक बाउल में, तो मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको पसंद आती है तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए, फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिए, वो भी बनाएं और खाएं और बताएं कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर एक न्यू रेसिपी में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, thanks for watching my video, stay home, stay safe, bye bye.